हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। ExamView के लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत ही स्वागत है। तो चलिए, हिस्ट्री के दो एपिसोड ऑलरेडी आपके सामने आ चुके हैं। तो आज हम सेशन थर्ड या एपिसोड तीन नाम से अगले सेशन को आपके सामने ला रहे हैं। I hope आपने पिछले सभी सेशंस को देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो फटाफट देख लीजिए। सभी क्वेश्चंस जो हैं प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आए हुए सवाल हैं और सभी एकदम इंपॉर्टेंट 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 ही है। तो वैसे ही हर बार की तरह सभी एमसीक्यूज पीवाईक्यूज ही रहेंगे। अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, डिटेल एनालिसिस इसमें होती है और आंसर आपके ऑफिशियल की के अकॉर्डिंग ही होते हैं। लाइक करें, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ठीक है फ्रेंड, हमें सपोर्ट कीजिए। फटाफट अब तैयार हो जाइए, हर सवाल का आपको आंसर देना है और थोड़ा सा एक्टिव रहा कीजिए। जब सेशन चल रहा है तब थोड़ा सा एक्टिव रहा कीजिए, ऐसे ढीले से मत रहा कीजिए। तो चलिए, फर्स्ट सवाल आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, बताइए इसका आंसर क्या है। चलिए, अब की बार मैंने आपको साथ के साथ ये भी लिख दिया कि किस एग्जाम में आया हुआ है, ताकि आप कंफर्म कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। Palaeolithic remain have been discovered in dash. पूरा पाषाण अवशेष इनमें से किस जगह पर पाए गए? पूरा पाषाण अवशेष इनमें से कहाँ पाए गए? तो आपको पता है ना, स्टोन एज कितने होते हैं उसमें, तीन एज। ठीक है, हाँ आपको पता है। चलिए, इस सवाल का उत्तर मुझे फटाफट आप बताइए। जो पेलियोलिथिक पूरा पाषाण अवशेष जो थे इनमें से बेलरी में पाए गए। कहाँ पाए गए? बेलारी या बेलरी में पाए गए। अब पूरा पाषाण अवशेषों के बारे में अन्य जानकारी मैं आपको बता देता हूं। तो ये जो पूरा पाषाण के जो अवशेष हैं, साउथ इंडिया, दक्षिणी भारत में तंजौर है, मदुरा है, मदुरई भी जिसे कहते हैं, कदूर, वामती, तालिया, इन एरिया में पेलियोलिथिक पूरा पाषाण के जो अवशेष पाए गए हैं। इसके अलावा बेलारी डिस्ट्रिक्ट में और मद्रास के एरियाज में भी काफी ज्यादा इस प्रकार के अवशेष देखे गए हैं। और इसके अलावा गुंटूर, गोदावरी, कृष्णा, इन सब एरियाज में इस प्रकार के अवशेष हमें मिले हुए हैं। और यहीं से एग्जामिनर ने एक सवाल क्या कर दिया, आपके सामने रख दिया। और नॉर्दर्न इंडिया की बात करें, उत्तरी भारत में ओल्ड स्टोन स्टोन के जितने भी हमें मिले हैं वो यहाँ पे मिले हैं, बंगाल, बिहार, उड़ीसा और मध्य प्रदेश। बढ़िया सवाल था, ठीक है, इतना आसान सवाल नहीं था जितना कि आप समझ रहे हैं। अगले सवाल का उत्तर दो, बहुत ही easy, very very easy question. Right belief, right knowledge, right action are the three jewels of सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। यह किसके तीन रत्न है? इनमें से ये किसके तीन रत्न है? शाबाश, फटाफट बताओ किसके ये तीन रत्न है।
वेरी गुड वेरी गुड, ये तो आना चाहिए भाई। ये आपके जैन धर्म के क्या है, तीन रत्न है। जैन धर्म के अंदर सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र के बारे में बात की जाती है, यानी right belief, right knowledge and right action, ये तीन जो रत्न है ये जैन धर्म के रत्न माने जाते हैं, जो मैंने यहाँ पर भी आपके सामने लिखे हुए हैं, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है। अगले सवाल की तरफ आगे बढ़ जाते हैं और अगला सवाल देखिए, देखिए जरा क्या है। Who among the following rulers held a religious assembly at Prayag every five year? प्रत्येक पांच वर्षों में इनमें से प्रयागराज में कौन जो था वो सभा को का आयोजन करता था? क्या वो अशोक था, क्या वो कनिष्क था, क्या वो हर्षवर्धन था, या फिर चंद्रगुप्त विक्रमादित्य था? शाबाश, फटाफट आंसर बताइए क्या है इस सवाल का आंसर बताइए क्या है। तो इस सवाल का आंसर होगा Harshvardhan. Option number C mark करेंगे, कौन सा होगा? हर्षवर्धन। सी इसका बिल्कुल सटीक आंसर है। हर्षवर्धन ही वो शासक था जो क्या करता था, प्रति पांच सालों में प्रयागराज में एक धार्मिक सभा का आयोजन करता था। और हर्षवर्धन के समय में ऐसी जो आयोजन है, असेंबलीज है, वो कितनी बार हुई है? छह बार हर्षवर्धन ही करा चुका है। ठीक है, तो इस बात को आप जरा थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे आगे के लिए। चलिए फ्रेंड, हर्षवर्धन, ओके, शायद मैंने यहाँ पे बी नहीं, बी नहीं होगा, ठीक है, हर्षवर्धन है इसका आंसर है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है मेरी तरफ से, ये सी होगा। पीडीएफ में मैं इसको बाद में ठीक कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड, ये सी होगा हर्षवर्धन, सी ऑप्शन में हर्षवर्धन ना, क्योंकि। चलिए अगला सवाल बताइए भाई, अगला सवाल आपके सामने है। The system of philosophy with which the name of Kapila is prominently associated with. दर्शन का वह वाद जिसके साथ कपिल का नाम प्रमुख रूप से जुड़ा हुआ है। दर्शन जो है आपके छह प्रकार के दर्शन होते हैं, चार प्रकार के दर्शन आपके सामने हैं, दो और होते हैं। कमेंट सेक्शन में बताओ वो दो बाकी कौन से आपके दर्शन हैं। तो उन्हीं दर्शन के बीच में से ये कहा जा रहा है कि जो कपिला है वो दर्शन के किस हिस्से से जुड़ा हुआ था, ये किस हिस्से से जुड़े हुए थे। तो इस सवाल का जो उत्तर होगा सांख्य। कौन सा होगा? Sankhya, that is option number A. देख लिया, आपको लगता था कि मैं यहां पर आकर रोज आपको क्या करता हूं, टफ टफ सवाल कर, करके परेशान करता हूं। अब आप खुद देखो, क्वेश्चन का टैग आपके सामने है, अब खुद अपनी तैयारी को आंक लो आप कितने पानी में हैं। ये मेरे बनाए हुए सवाल नहीं है कि आप मुझे कहो कि हाँ सर आप तो अपने हिसाब से टफ टफ सवाल बनाते हो ताकि आप हमें डरा सको। ये आपके सामने पेपर का नाम भी दिया हुआ है, आप चाहे जाकर तो सर्च भी कर सकते हैं। आप में से कई स्टूडेंट्स ने तो ये दिया भी होगा ये एग्जाम, ठीक है, सांख्य। तो कपिला के बारे में जान लीजिए। कपिला जो थे एक वाइस एंशिएंट सेज थे और सांख्य फिलोसफी को क्या करते थे, आगे लेकर के आते थे। और कपिला जो है अपनी टीचिंग्स के लिए काफी प्रसिद्ध है, जिसमें इन्होंने भक्ति योगा के बारे में भी चर्चा की हुई है। ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला सवाल का आंसर बताओ। Which is not true of Mughal army? Mughal army या मुगल सेना के संबंध में इनमें से क्या सच नहीं है? तीन बातें सही है और एक गलत है, आपको गलत बात ढूंढनी है। वह एक बड़ी स्थायी सेना थी, मुगलों के पास बड़ी स्थायी सेना थी। उसके पास एक, यानी मुगलों के पास एक दक्ष घुड़सवार फौज हुआ करती थी। वह मनसबदार प्रणाली पर आधारित हुआ करती थी। इनमें से कोई नहीं। देखो भाई, मनसबदारी प्रथा तो भाई थी, ठीक है, और उसके पास घुड़सवार फौज भी थी, तो ये दोनों तो आंसर हो नहीं सकते। तो ये तो, ये तो ये तो डी ऑप्शन तो पहले ही नेगेटिव है। तो इस सवाल का आंसर क्या हुआ? ऑप्शन नंबर ए। इस सवाल का आंसर क्या हुआ? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहां पर यह कहता है कि मुगलों के पास एक बड़ी स्थायी सेना हुआ करती थी। ये जो बात है सच नहीं है, ये गलत है, इसलिए ये इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। Which bodyguard of Shivaji accompanied him during his famous escape bid from Afzal Khan? Afzal Khan और शिवाजी के बीच में जब एक भिड़ंत हुई थी, जब ये आमने सामने आए थे, तो शिवाजी को उनके बॉडीगार्ड ने सेव किया था, उन्हें भगाने में उनकी सहायता की थी उनके अंगरक्षक ने। आपको मुझे ये बताना है कि वो था कौन जिसने इनको सेव किया। यहाँ पे देख लो, अब मैं जहाँ मुझे लगता है 90% बच्चा नहीं जानता होगा कि इसका क्या आंसर है। ये है भैया आजकल के पेपर की डिमांड आपसे। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, शंभूजी कवि जी। शंभूजी कवि जी ने जो इनके अंगरक्षक थे, इन्होंने अफजल खां से इनको एस्केप किया था, बचाया था। अगले सवाल का उत्तर दो फिर फटाफट। वाकाटक इनमें से किसके काल से संबंध रखते हैं? वाकाटक जो है इनमें से किस काल से संबंध रखते हैं? तो जो वाकाटक है वो गुप्ता काल से संबंध रखते हैं। वाकाटक जो थे आपके डेक्कन सदर्न हिस्से की तरफ में क्या करते, रूल किया करते थे। और साउथ के हिस्से में जब ये रूल करते थे तो उस दौरान हमारे ऊपर के एरियाज में, नॉर्दर्न एरिया में गुप्ता रूल किया करते थे। बाकी तो मौर्य, कुषाण, हर्ष ये सब तो नहीं इसके आंसर हो सकते, ये तो टाइमलाइन में ही अलग है। तो गुप्ता इसका बिल्कुल सही आंसर बैठने वाला है। अगला सवाल, असहयोग आंदोलन ने किस पर जोर नहीं दिया? The non cooperation movement did not envisage. इनमें से किस बात पर उन्होंने बल नहीं दिया? तो बहुत आराम से इसको पढ़ो, इसको अगर आपको नहीं भी आता तब भी आप इसका आंसर कर सकते हैं।
ध्यान से पढ़ना। स्वदेशी को बढ़ावा देने के भाग के रूप में हथकरघा एवं बुनाई का पुनर्जीवन। जी हाँ, जब असहयोग आंदोलन इन्होंने शुरू किया था, स्वदेशी चीजों को बढ़ावा दिया था और हथकरघा और बुनाई की चीजों को बनाने लग गए थे, विदेशी सामान का बहिष्कार हो रहा था, ये बात बिल्कुल सही है। अगला, विमर्श पूर्वक कानून का उल्लंघन, यानी मिलकर के सभी ने एक विचार विमर्श किया और ये कहा कि सारे कानून का उल्लंघन करो, टोटली रॉन्ग। कानून के उल्लंघन की बात नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में होती ही नहीं थी, ना हुई है। ठीक है, विदेशी सामान का बहिष्कार बिल्कुल सही बात है, जी हाँ, विदेशी सामानों का बहिष्कार भी हुआ है, सरकार का सहयोग देने से भी ये इनकार करते थे, लेकिन ऐसा नहीं कहते थे कि हाँ आओ सब मिल करके इनके नियम कानूनों का उल्लंघन करते हैं, ऐसा नहीं था, ऐसा नहीं था। हाँ, बीच में कुछ ऐसे उग्रवादी सोच विचारधारा के व्यक्ति थे जो ऐसे करते थे, लेकिन इन्होंने मिलकर सभी ने ये प्लान थोड़ी बनाया कि हम सारे के सारे जो है रूल्स को क्या करेंगे, बॉयकॉट करेंगे या उनको वायलेट करेंगे, ऐसी बात नहीं हुई थी ना। तो इसका आंसर आप क्या मार्क करेंगे? इस सवाल का एग्जैक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले सवाल की तरफ आ जाइए। Abandonment of policy of annexation and aggrandizement toward Indian state comes under the, भारतीय राज्यों के प्रति समामेलन और विवर्धन की नीति का परित्याग इनमें से किस अधिनियम के अंतर्गत हुआ था? आप हिस्ट्री स्पेशल का बैच जिसने पढ़ा है, इन सभी एक्ट को मैंने एक एक करके पढ़ाया हुआ है, दस दस बारह बारह मिनट लगाकर हर एक एक्ट को पढ़ाया था और कहा था कि भी इन एक्ट से सवाल आते हैं, इनके अंदर जाओ, इन्हें पढ़ो। आपने सोचा कि टीचर दिमाग खराब कर रहा है, समय नष्ट कर रहा है हमारा, देख लो आपके मुंह के सामने सवाल है। तो 1857 जब विद्रोह हुआ था, अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था, उसके अगले वर्ष अठारह सौ अट्ठावन में, ठीक है, ये बात हुई थी, एक अधिनियम लाया गया था जिसमें स्पष्ट तौर पर यह कहा गया था कि अब से जितने भी राज्य को हम हड़पते हैं, अपने अंदर सम्मिलित करते हैं ब्रिटिश राज्य के अंदर, अब से इस प्रकार की नीति का पालन हम नहीं करेंगे। अगला सवाल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस जगह पर आयोजित अधिवेशन में पूर्ण स्वराज के संकल्प को अपनाया था? ये मैंने शायद पिछले सेशन में भी करवा दिया था। अब तो यहाँ पे विद पेपर भी टैग भी लग चुका है कि HP fisheries officer post code में आया हुआ है, तो देख लो भाई, इस सवाल का आंसर लाहौर है, मैक्सिमम बच्चों ने इसका आंसर कर भी दिया होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मुझे लगता है कि आज के लिए इतने क्वेश्चन काफ़ी हैं, लेवल काफ़ी बढ़िया है सवालों का, देख लो इस लेवल के हिसाब से पढ़ना पड़ेगा अगर सिलेक्शन चाहते हो तो। आज के लिए इतना ही रखेंगे। आप सभी का धन्यवाद, आपने सेशन को एंजॉय किया, इस सेशन को आपने देखा और मुझे उम्मीद है कुछ ना कुछ आपने तो आज ज़रूर सीखा ही होगा। छोटे-छोटे सेशंस हम बना रहे हैं ताकि आप जो फटाफट सेशंस को कवर करें और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन को आप गेन करें।
रादर देन कि हम यहाँ पे एक एक डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे के लेक्चर में, वो तो फिर सिरदर्द है, उसमें आप भी नहीं ध्यान देंगे। इससे बेहतर हमें ये लगता है कि छोटे छोटे सेशन में अच्छे अच्छे सवाल लेकर के आएँ और बढ़िया जानकारी के साथ आपके सामने उसे रखें, ताकि आप चीज़ों को बेहतर तरीके से सीखें और अपनी कमी को देखो कि कहाँ पर आप गलती कर रहे हैं। तो आप सभी का धन्यवाद। आपके एग्जाम्स के लिए आपको बेस्ट विशेस। चैनल को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। हमें अपना प्यार दो, सपोर्ट करो, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर किया कीजिए, ठीक है फ्रेंड। तो बाकी जितनी भी अदर इन्फॉर्मेशन आप हमसे चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, ठीक है। इस सेशन के ती, तीसरा लेक्चर आज है भाई ये हिस्ट्री का, पिछले दो लेक्चर अवेलेबल हैं, उन्हें भी देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक्स पड़े हुए हैं। तो इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट सेशन में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।